कॉस्टिन है सराइव मैथ इंग्लिश हिंदी सब्जेक्ट इन मैं ग्रेजुएशन इन ओपन युनिवर्स्टी एंड नाओ आइम इन सिक्थ सेम प्लीज क्लैरिफाइव वैदर आइम लीजी फॉर सीएटी सीएटी कंबाइंड एंटरेस्ट फॉर बीएड जो है पिशली वार गुरानकदेव उनिवेस्टी ने तिन साल क्या सी के एक सब्जेक्ट जड़ा एलेक्टिव है तिन साल पढ़िया होए मेजर कॉंबिनेशन तो अड़ा बढ़ना चाहिदा है मेजर पैड़ागोजिकल सब्जेक्ट बढ़ना चाहिदा है दूसरे जड़े माइ तो अनुपन यूनिवेस्टी केड़ी है और जरूर नाल लिखना चाहिदा है कि वार ओपन यूनिवरस्टी विच्ट अप्जेक्ट दी कॉंसेस्टेंसी ने मिल दी के मैथ लगातार पड़े जान दा है जना नहीं पड़े जान दा है नौरमली लीजिबिल्टी वीचे दि सब्सक्राइं करके तारओ आतार तरड़ मेजर सब़क्त बनेगा लगיך देगा तुसिंट युनिवर्सटी और अपना जनल सबजेक्ट पढ़े ने नहीं पढ़े ले उनिवस्टी वी ताइम है तो रहां पूछ रहा है किसन्म पता हुँदा है जे गुनानक देव तो पड़े हो पंजाबी उन्वेस्टी तो पड़े हो तो अधा जन्रल इंग्लिश पंजाबी तुसी पड़ी हुँदिया उस बेशते सानु पता हुदा के सेकंडरी सेकंड सब्जेक्ट रहे ना था इलिजिबल बन जानगे ते फिजिक सब्जेक्ट बन गया ऊंसर ली तो अनुँग दसना होईगा के डिटेयल चेतन साल तुसी केड़े सब्जेक्ट पड़े ने कुश्चन है सर मेरा कोश्चन यह है के प्लीज रिप्लाई मेरा बी ये कंप्लीट हो गया है सर मेरे पास मैथ इलेक्टिव हिंदी है तो सीधा Math का Hindi के साथ क्योंकि यह जो आपका के मैगा यह मुझेज़ सब्जेक्ट बन गया मेकज़ासि सब्जेक्ट मानवी काा चल लीज़ाम तो यह बन गया आप गौपन नब के लिए सीधे इलिजिवल बनते हुँ और एलेक्टिव सुचे अगर आपने पढ़र है और यह 3 साल है naturally पढ़ा हुआ है तो आप को pedagogy of mathematics और pedagogy of hindi ही लेना चाहिए दोनों के लिए आप government job के लिए eligible बनते हो provided आपके minimum marks कितने हैं 55 अगर बनते हैं पंजाब में अगर center government हैं तो 50% आपको marks चाहिए कितने marks score करने होंगे interest test में तो इसके लिए मैंने एक वीडियो प्राइवेट वाले तो अपना ही जो है जो भी आप मांगते हो subject वो दे देते हैं तोड़ा question clear नहीं है first year complete in regular can convert for second year as I have get government job मुझे यह आप नहीं clear नहीं हुआ question आपने question वो पूछना contact number मांगा है 842-745-8843 पर सकते हैं सर प्लीज त्यारी है मैं करवा दता हूं त्यारी करवाता हूं सर जी एंडी यू में computer और maths combination को ले सकते हैं हां जी बिल्कुल ले सकते हैं नॉर्मली maths आपका major बन जाता है computer भी बन सकता है आपने तीन साल कौन सा subject पढ़ा है अगर तीन साल अगर दोनों पढ़े हैं तो बाद में equal हो जाएंगे सो जी एंडी में आपका उतर है कि यस आपका यह combination बनता है सर बी ए हिस्ट्री पंजाबी इलेक्टिव फिजिकल नाल किते आप प्लीज सब्जेक्ट इस combination दस्टो बी ए हिस्ट्री पंजाबी फिजिकल नाल हुन तो अड़ा कॉंबीने मिनु नहीं पता तुसी कॉश्चन पुछ पुछा है जब कॉंबीनेशन पुछा है तर तो फिजिकल एजुकेशन जड़ा है इत्थे पैनल ले यह फिजिकल एजुकेशन है यहां पणजाबी पढ़िया है एक कॉंबिनेशन बन रिया है बिल्कुल बन रहे है दूसरा तो बन रहे है हिस्ट्री मेजर दिनाल पंजाबी बन रहे है और तीसरा तो डबंदा है जे कर तुसी यूनिवस्टी दूसरी विच्छो अपना पंजाबी यूनिवस्टी पी यू पी थे लिखन लगा हां पी यू सी बन लिखन लगा हां जे इना यूनिवस्टी भी एड करनी है हिस्टी दे नाल तो अनो हिस्टी कली पड़ी है तो अनो पेड़ागोजी ऑफ एसस्टी पंजाबी मिल जाएगा पर बाद विच तो अनू हिस्टी गॉर्मेंट जॉब ली इलिजिबल बनली हिस्टी दे नाल पोलिटिकल साइंस चो एकनॉमिक्स जो जोग्रफी चो एना चो एक फिलोसफी हो और सुच्छ वी सब्जेक्टर लेकिने फीर टोड़ेइंज दिखने प्रणिए के डीमसी विच मनलो तुसी की हूं मैट सूमेट तोड़ा मेजर सब्जेक्ट बनेगा मैज बन गया लेकिन यह कंप्यूटर साइंस जरा हो सकता है जेकर तुसी दो साल पढ़ वया है किनने साल डीमसी द सब्सक्राइब किनने साल प पादेता यह पंजाब भी लाना चाहों पंजाब भी ला सकते हो एस दा तो अनु फिर अडिशनल पिपर देना ही पाएगा लेक्टिव भी यह दा सो मैच ली तो यह 100 परसंट गौवर्मेंट जॉब लीजिबल हो एकल क्लियर है जै तुसी मैच ऑनर किती है विट विद फिज शिक्स भी लिखिया है तो सी मैच ऑनर विद फिजिक्स अना जे फिजिक्स है तो तुसी मैच लीना फिजिकल साइश को मिल जाएगा फिर तो अनु कम्प्यूटर विच से डिस्करेज मैं करां का थोड़ा जाएफिजिकल साइंस विच जा सकते हां अब एक बैटर है दे ज सब्सक्राइब करना है तो अपनी मास्टर डिग्री कर लेंदे हो तहां फिर तुसी पीजीटी लिए से तरह अलीजिबल हो मेरी गाइडेंस विचते आना इसनु समझ लेना के मैथ तो अडेली सब तो वदिया सब्जेक्ट है क्योंकि मैथ दी मास्टर डिग्री करके तुसी पीजीटी लिए से तरह बिना किसे अडीशनल तो अलीजिबल बन जान दे हो लेकिन फीजिकल साइंस ली तुसी अलीजिबल लिट्रेच्चर और एंडग ससंती तुसी दस्या ही नहीं है कि तुसी ग्रीजुेशन विच एससी जितने लिखेंख है कि तुसी के शायिंटी कल गोडे है Со 사स्बीक्स पड़िय। एकनॉमिक्स पड़ी हुई है अग्यों मैं खुद ही देखके दसांगा युनिवस्टी वाई देखके दसांगा मैं पहला भी क्या चुक कहा हां कि युनिवस्टी जरूर दसनी है जदो कुश्चन पुछना है तो यह तुसी यह दो सब्जेक्ट पड़े है गुरुनानक आए लेक्टिव पड़ी है तो लेकिन इंग्लिस तो अन्नू इलेक्टिव दे अडिस्टनल पेपर देने पहांगे भी ए दे मैं फिर तुसी गॉर्माट जॉब लीडिगिवल बनोंगे सर मेरे बीए पुलिटिकल हिस्ट्री पंजाब किती है कॉम्बिनेशन की बनूं प् पढ़े है हिस्ट्री तोड़ा बैस्ट पढ़िया हुआ है तो उस सेंटर गोवर्मेंट तोना चलिए विल करदा है और तो ड़ा यह कॉम्बीनेशन की बन्दा है शोशल साइंस में जर मंदा है और पंजाब बन्दा है और यह कॉम्बीनेशन अवेलेबल है किसे तरह देखा सब्सक्राइब कोई ज़रूरत नहीं है सर मेरे कौल ग्रेजुएशन विच फिजिक्स मैट से केम्प्यूटर है बीसी केम्प्यूटर साइंस स्ट्रीम है मेरे कौल मैंनू बियाट चे मैट साइंस कॉम्बिनेशन मिल सकता है सर प्लीज गाइड मेरा फाइनल यह दा ओके फिजिक्स आ गया फिजिक्स से कम्प्यूटर आ गया ओके उना तुसी चौन्दे कियो तुसी साइंस लेना चौन्दे हो तुसी क्या इते मैं लिख देता के बियाड विच तो अनू जेडा सब्जेक्ट मिल जाना है ओकी है पेड़ागोजी ऑफ मैट्स तो अनू मिल भिण न पक्रविवाट्राय मिल तुसे जाना का दे लगी है गोव्मेंट जाब लिख लedd दी टेखली की है कि तूसरी जडियूठL हो टी जडिटी ली तुसी यह ए्लीजिबल हो जो यह तुसी एमें सी mez praticamente कर लें छे कोई साइंस नितना है किल साइंस के तो साइंस मिलेका से हैं से सब्सक्राइबhh साइंस देदेने इत्थे तक ही नहीं गुर्णानक देव यूनिवस्टी इदे विच मैं लिखना लगां गुर्णानक देव यूनिवस्टी जी एंडी यू नॉर्मली तो फिजिक्स दे बेस्ते नहीं दिन दे हो सकता है हूर कॉल जांज विच वी जहा होए तोडी कारण यह है कि जो दो बिया डेंटरस टेस्ट होना प्रॉस्पेक्ट साइज देखना है उदे विच एक लाइन लिखी हुंदी है कि डॉकुमेंट्स वैरिफिकेशन दी जिम्मेवारी सारी कॉलेज दी है तो यूनिवस्टी तो आड़े डॉकुमेंट्स वैरिफिकेशन हो कि नार्मली नहीं जाने माइगरेशन साइंस तो बाष्षे सुसी एथ जाना है एक मोड़ाय जोविच जय इंटब्रेट्पर उनने दो साइंसे मंग ले तुसी नहीं पढ़ियां होन गिया हुझ जादा तुसी उथे एक साइंस दा डिशनल पर देऊ साइंस दा नॉर्मली एडिशनल पर नहीं होंदा बीए दे जादा हो सकता है को यूनिवस्टी क्रामदी होए जहां प्रैक्टिकल सब्जेक्ट है फिजिकल साइंस दे नल कमिस्ट्री बायो दा अडिशनल पर देता जावे जां फिर तुसी साइंस दी जगाते फिजिकल साइंस दा जड़ा है बीएड दा अडिशनल पर दे के फिर पीजी टी फिजिक्स कमिस्ट्री करके पोस्ट ग्रेजुएशन करके फिर पीजी टी लि बढ़ो सो साइस तो नो मिल जाएगी तुसी दूरदर्शता नाल पूरा सोचना है कि ने नहीं है कि ने फ्यूजन होर कोई है गौर्मेंट जॉब दे लिए जब दो हैं हाँ दूसरी गल जै तुसी एं फिजिक्स जडीय मा लोकिती है कि आंजने किती है गोर्मयांट जॉब लेगी वी साइस ली मैअ लिजीबा हनgu मेरे पॉसिबल है नॉर्मली फिर तो अनुसा एमसी वाल जाना पाएगा टोटल ए इंफॉमेशन है मेरे खाल केंप्यूटर एथे तो अनो वाइड कर देना चाहिदा है जिद्धा तुसी एथे डेडिकेटड हो नेक्स्ट कॉस्चन है सर मेरा बीए विच कंप्यूटर पुल साइंस दे ना जे है तुसी एसस्ट तो नो मिल जाएगी होते लेकिन प्लस बाद विच्च तो अनो अडिशनल पेपर देना पहेगा फॉर एक्जमपल हिस्ट्री दा जहां पले अदा एकनॉमिक्स दा जहां तो नो जोगरफी दा यह तो नो पेपर देने पहांगे ओके न प्यूटर दियां जॉब्स थोड़ा जया दिखदा है कि अंक्लियर है जा इंस्ट्रक्टर रखे जन देने जहां हजे तक जॉब्स ब्याड वाले यां डिमांड नी हुए तो सोशल साइंस विच दा रेगुलर मोस्ट कॉमने आ जान दियाने सो ए नेक्स्ट है सर प्राइडए मुलबी डेव के नौट अपलोड कर दो फ्लीस केड़े का यूण पंजाब भी देते मिनौ क्लियर दस्टों कह जिदा दुसी वीडियो है न्यू डेट्स शीट पंजबी दे नोट्स तूसी का दे नोट्स मंगरे नू क्लीर नहीं है मिनू पूरा लिखके पे जो फिर मैं जो भी है कर दांगा तो उनू दे दे दांगा ग्यारां बारा नू एकठे करते पेपर डेट शीट अच्छा खराब हो ने अच्छा सर मैं बीएड सेम टू दे एक्जाम ची पेपर कोड गलत कोई गाल नहीं गलत पर लिया कोई वी प्रॉब्लम नहीं है कि सर्जी मैंने घ्रैजूएशन पोस्ट ग्रैजूएशन दोनों कीती हैं बीयर्ड कॉलेज चंडीगः वास्ते क्रैक्ट टीविकalah किती हैं कितों लमां जित्थों Master कीती है So Character Certificate जितो Master कीती है उत्तो हो लमा प्ली तुसी ए एं regular कीती है Post-graduation चंडीगाड बासते Character Certificate कितो हो लमा जितो हो टो ग्रेजवेश केते हैं जितो हो नहीं Post-graduation जिस Institute इंस्टिट्यूट और रेगलर होनी जाहिए अधर्वाइज प्राइवेट विच्छ करेक्टर सर्टिकेट नहीं होंदा ज्रूब छेड़ जवाब अधर्श कि कि अधर्वाइज पार्वाद संध्र में अधर्म में एक्जां होते हैं प्रेक्टिकल ही होते हैं पोटेंशिल का लग से वी डाल दूंक इसका टेर्सटीर अडिशनल प्रिंसिपल लीडर्शिप इंपॉर्टेंस ओनली पॉइंट्स ठीक है हेल्थ हैं ओके स्कूल मैनेजमेंट लास्ट ट्रेंड पॉइंट ये केडी वीडियो चाहिए लास्ट इट फॉर आइटप सरे क्वेश्चन नो शॉर्ट एक्स्प्लेंड कर दो तो फॉर्मल और इंफॉर्मल और्गनाइजेशन हों कर देना जैंडर अडेंटिटी अच्छा कोश्चन दूसर मैंने कोश्चन पुछना है के बीकॉम कीती हुई है फिर मैं बीड कर ली ते जे मेरे कोल टीचिंग ऑफ पंजाबी सर्जेक्ट सी हुन मैं अडिशनल पंजाब एल्यक्टिव देपर दे तेने ठीक है बिल्कुल होन मैं पंजाब भी पोस्ते बिल्कुल अलेजीबल होत उसी ऎल्यक्टिव अडिशनल देदते ने पैड़ागोजी पड़ मुट. ठीक है जिनदी बी-ए हुई हिए कलि ओ भी इडन अडिमिशन ले सकते बिलकुल ले सकते जी प्लीज यू कन गेव सम इंफोमेशन तो हो स्कूर माक्स इन बीड एंट्रस सारा दसांगा सारा करवांगा ट्रिक्स दसांगा डॉंट वरी सर में पंजाबी उनिस्टी पिट्याला विच अड्मिनिस्टेशन लेना चांदी हां बी ए ऐलल बीच प्लीज दस दो हो टू कै इते जवाब देना नहीं बन दाजदा वक्रे दमांगा सर प्लीज एक्स्प्लेंड प्रसेस ओफ माइक्रो टीचिंग हां वी कर दिना हां सर मैं राइट नाव दिल्ली यूनिवस्टी विच हो मेरे सिक्स सेम दे अजाम स्ताई मैं से है क्या मैं बीयड फॉर्म फिल्क फिल टेंचन होईगी इद्रों प्रसीजर शुरू हो जाएगा तुसी ओफ फॉर्म हर हालत चे फिल कर देने है तो अड़ी वेट कीटती जान दिया तो अनू टाइम दितता जानदा है अधर वाइस सेकंड कॉंसलिंग दे लास तक तक ता रजल्ट आ भी जानदा है और तो मेरा पंसल दा गैप है कि मैंनों बीच अडिमिशन मिल सक दिया दस साल दा गैप है तां भी मिल सक दिया है कि गैप सर्टिक्विट बंदा है दोख सोर पैदा तसील विच्चो बंजन्दा है रामना कोई फिकर अलीगल नहीं है